10 अक्टूबर से लेके 16 अक्टूबर 2022 तक चलने वाले सप्ताह का rashifal लेके मैं आपके सामने उपस्थित हूं। नमस्ते, मेरा नाम है योगेश शर्मा, स्वागत है आपका happy life with Yogesh Sharma में। और दोस्तों, इस rashifal में आगे बढ़ने से पहले एक विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हाँ, बेल बटन दबाना ना भूलिएगा। तो हम शुरू करते हैं मेष यानी Aries से। भाई, ये सप्ताह की जो शुरुआत है ना, ये होगी थोड़ी सी टेंशन से। कुछ ऐसी स्ट्रेस, कुछ ऐसी बातें जो पिछले सप्ताह से आपको कैरी फॉरवर्ड होके आई हैं। शुरुआती दो या तीन दिन तक आपको परेशान तो करेंगी, लेकिन ज्यों-ज्यों सप्ताह आगे बढ़ता जाएगा ये परेशानियां आपके फायदों में कन्वर्ट होनी शुरू हो जाएंगी। जरूरत है अपनी नर्व्स पे कंट्रोल रखने की। समस्या से घबराना नहीं है। कोई भी समस्या हो, आपका उस समस्या के प्रति जो रिएक्शन है ना, ये बड़ा ही कंट्रोल्ड होना चाहिए, ये बड़ा ही सधा हुआ होना चाहिए। केवल यही अभ्यास इस सप्ताह में आपको खूब सारे फायदे करवाने जा रहा है। उपाय के तौर पे आपको दोपहर के समय छोटे बच्चों को बिस्किट बांट रहे हैं और ये उपाय जो है ना, ये विलक्षण उपाय है आपके लिए। आप इसको संडे को कर सकते हैं, मंडे को कर सकते हैं, इवन ट्यूसडे को भी कर सकते हैं या तीनों दिन भी कर सकते हैं। ये किया गया उपाय जो है ना, पूरे सप्ताह आपके लिए तरक्की के और फायदों के रास्ते खोलने जा रहा है। और अगर बात करें वृष यानी Taurus वालों की, भाई इस सप्ताह की जो शुरुआत है ना, इसमें आपके खर्चे काफी होने जा रहे हैं। नो डाउट ये खर्चे जो हैं घर की एक्सेसरीज या किसी बेहतरी पे होंगे, खुद को या अपने लाइफस्टाइल को अपग्रेड करने पे होंगे, लेकिन इन खर्चों की वजह से आपको कहीं ना कहीं पैसे की थोड़ी किल्लत महसूस हो सकती है। खाली पैसे के खर्चे नहीं, इस सप्ताह में ना अनजान चीजों का भय, मन में किसी भी तरह का इस तरह अनफेयर ऑफ अननोन जिसको बोला जाता है ना, वो आपके ऊपर काफी हावी रहेगा। और ये जो फेयर है ना, आपको काम में पूरी प्रोडक्टिविटी नहीं लेने देगा। दरअसल ऐसी कोई बात नहीं है, अगर आप डर रखेंगे केवल अपना नुकसान करेंगे। बिना डरे बिना झिझके इस सप्ताह में खुल के काम करिए, फिर देखिएगा इस सप्ताह में आपकी प्रोडक्टिविटी कैसे बनती है। उपाय के तौर पे एक लाल रुमाल पूरा सप्ताह अपनी पॉकेट में रखिएगा। यह उपाय बड़ा जबरदस्त उपाय है आपके लिए। अगर आप पूरा सप्ताह लाल रुमाल जेब में रखते हैं ना, आपको मंगल की बड़ी ही पॉजिटिव ऊर्जा मिलेगी और ये जो ऊर्जा है ना, ये ना केवल आपको एनर्जी देगी बल्कि छप्पर फाड़ सक्सेस भी देगी। मिथुन यानी Gemini, भाई सरकार की तरफ से कुछ फेवर्स मिलने के आसार हैं। अगर आपका कोई सरकारी काम रुका हुआ है वो भी पूरा होने के आसार हैं। मिथुन यानी Gemini वाले जिन लोगों ने नौकरी के लिए आवेदन दिया हुआ था, उनको नौकरी के मामले में कुछ ना कुछ गुड न्यूज मिलने वाली है। इस सप्ताह में जो बच्चे स्टडी के लिए विदेश जाना चाह रहे थे, उनके लिए भी कुछ ना कुछ अच्छे संकेत आने के आसार बन रहे हैं। दिक्कत एक ही बात की है और वो दिक्कत है आपकी हेल्थ को लेके। हेल्थ में स्किन से संबंधित कोई ना कोई दिक्कत, सांस से संबंधित कोई ना कोई दिक्कत आपको परेशान कर सकती है। इसके अलावा पॉल्यूशन से बचें, बाहर जाते हुए मास्क जरूर लगाएं, क्योंकि इस सप्ताह में आपको नेजल प्रॉब्लम जो होती है ना, या साइनस से संबंधित कोई ना कोई प्रॉब्लम जो है परेशान कर सकती है। उपाय के तौर पे मीठी रोटी या मीठा जो बन पाव होता है वो आवारा कुत्तों को खिलाएं, पूरा सप्ताह खिलाएं, क्योंकि ये ये उपाय जो है ना, ये आपकी हेल्थ को भी सही रखेगा और आपके बिगड़े हुए कामों को बनाने में आपकी पूरी सहायता भी करेगा। और कर्क यानी Cancer, भाई इस सप्ताह में सबसे पहली बात पड़ोसियों से संबंध अच्छे बना के रखिए। छोटी सी बात पे पड़ोसियों से कोई ना कोई विवाद हो सकता है, आपके आसपास के लोगों से कोई विवाद हो सकता है, और अगर ये विवाद हुआ ये थोड़ा लंबा चलेगा और आने वाले समय जो है यह है दिन त्योहार का समय, और इस समय में कोई भी अनबन, कोई भी विवाद आपके त्योहारों के मजे को किरकिरा भी कर सकता है। इस सप्ताह में अगर आप कोई डील वगैरह कर रहे हैं ना, कोई मुंह जुबानी डील मत करिएगा, पूरा पेपर वर्क को ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि इस सप्ताह में किसी ना किसी एग्रीमेंट की वजह से, किसी ना किसी झूठे वायदे की वजह से आपको धोखा होने के आसार बन रहे हैं। एक शहद की शीशी पूरा सप्ताह अपनी बेड साइड पे रखिए। केवल इतना भर उपाय जो है ना, आपको किसी धोखे से भी बचाएगा और फालतू के लड़ाई झगड़ों से भी बचाएगा। सिंह यानी leo, भाई बेवजह के झगड़े इस सप्ताह में आपको खूब परेशान कर सकते हैं। ये जो बेवजह के झगड़े हैं ना, मैं बेवजह क्यों कह रहा हूं, पूरे अवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस रहेंगे, और अगर आप इस ट्रैप में फंसते चले गए, क्यों? क्योंकि सामने वाले जो लोग हैं ना, इस समय में आपको ट्रिगर करेंगे, आपको भड़काने की कोशिश करेंगे। आपको भड़कना नहीं है, क्योंकि इस समय में अगर आप झगड़ा करेंगे आपके होंगे मंगल खराब, और मंगल जो है ना आपके लिए वैसे भी योग कारक है, और झगड़ा यानी बैड मंगल, और अपनी ऊर्जा को अच्छी जगह पे लगाना यानी गुड मंगल। तो आपके मंगल अगर योग कारक हैं तो अपने मंगल को गुड बना के रखिएगा। बाकी रही बात पैसे की या रही बात इनकम की, ये सप्ताह आपके लिए बहुत ही फैंटास्टिक, बहुत ही जबरदस्त है। सारा सप्ताह इनकम होती रहे, फालतू झगड़ों से आप बचे रहें। इसके लिए एक जटा नारियल लीजिए, उसको लाल मौली रैप करिए और इसको संडे या मंडे किसी एक दिन किसी भी शिव मंदिर में रख के आइए। बस इतना भर करना है और फिर देखिएगा सारा सप्ताह कितना फिनोमिनल रहता है आपके। कन्या यानी virgo, भाई सबसे पहली बात है जीवन साथी से अनबन होने के आसार बन रहे हैं। जीवन साथी से हर कीमत पे बना के रखिए। और दूसरी बात यह है कि इस समय में बिना ही बात के ज्यादा ओवर थिंकिंग जो है ना, ये आपको मना है। इस सप्ताह में ना ओवर थिंकिंग इतनी हावी रहेगी कि आप सोचते सोचते ही बात का बतंगड़ बना सकते हो। इस सप्ताह में कुदरत में जो ऊर्जा है ना आपके लिए, ये है धनदायक ऊर्जा। इस सप्ताह में कुदरत की ऊर्जा है आपके लिए पारिवारिक एंजॉयमेंट की ऊर्जा। इस सप्ताह की ऊर्जा है घर में किसी मंगल कार्य की ऊर्जा। ये सारी ऊर्जाएं आपकी सहायक हैं, लेकिन बात बात बिना बात के सोच के ना, फलाने ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, उसका कहीं ये मतलब तो नहीं था। आप बिना बात के अपने मूड को खराब करेंगे, मूड खराब होगा, आप बैडली ट्रिगर होंगे और यह चीज़ जो है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन के रूप में या आपके संबंधों की खराबी के रूप में दिखाई देगी। कच्चे दूध में काले तिल डालिए थोड़े से और इसको शिवलिंग के ऊपर अर्पण करिए, या रविवार को या सोमवार को। यकीन मानिए ये उपाय इस समय में आपके लिए इतना चमत्कारिक है कि आप ओवर थिंकिंग से तो बचेंगे ही बचेंगे, अच्छे संबंधों का पूरा लाभ भी ले पाएंगे। तुला यानी Libra, भाई ये सप्ताह है आपके लिए इच्छा पूर्ति का, फुलफिलमेंट ऑफ डिजायर का। वो डिजायर्स जो पिछले काफी समय से आपके लिए इनकम्प्लीट थी। आपने कई चीजें सोच रखी थी अपनी लाइफ में, लेकिन समहाउ समय का चक्र ऐसा था कि वो इच्छाएं इच्छाएं ही बन के रह रही थी, पूरी नहीं हो पा रही थी। इस सप्ताह से योग बनने शुरू होंगे आपकी इच्छा पूर्तियों के। इस सप्ताह से योग बनने शुरू होंगे आपको डिवाइन कनेक्शन के, किस्मत कनेक्शन जिसको बोला जाता है ना, उसके योग शुरू होंगे। सारी चीजें आपके अनुकूल हों, कोई भी चीज जो है पेंडिंग ना रहे, इसके लिए आपको क्या करना है, सोमवार या मंगलवार को किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे चीनी थोड़ी सी स्प्रेड करके आए। याद रखिएगा ये उपाय संडे को नहीं करना है, केवल सोमवार या मंगलवार को आप किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे चीनी को स्प्रेड करके आएं और फिर देखिएगा कि किस तरह से किस्मत, डिवाइन की ऊर्जा आपके साथ रहती है। वृश्चिक यानी Scorpio, भाई इस सप्ताह में आपके मनी मैटर जो है ना, ये आपको परेशान करने वाले हैं। जो रुकी हुई पेमेंट्स की अभी भी रुकी रहेंगी, यानी धन के रिलीज होने के जो आसार हैं ना इस सप्ताह में बहुत ही क्षीण, बहुत ही कम है। खाली यही नहीं, इस सप्ताह में आपकी बैड ईटिंग हैबिट्स आपको बहुत ज़्यादा परेशानी में डालेंगी। अगर आप नॉनवेज के, लिकर के बहुत ज़्यादा आदी हैं तो संभल जाइए। ये सप्ताह जो है ना, आप नॉनवेज से भी दूर रहिए और लिकर को भी यथासंभव अवॉइड करिए, शराब को भी यथासंभव अवॉइड करिए। उपाय के तौर पे आपको संडे वाले दिन कॉपर के लोटे में गेहूं भरिए, ऊपर गुड़ रखिए और उसको किसी भी लक्ष्मी नारायण मंदिर में रख के आइए। अगर आप संडे को ये उपाय नहीं कर पाएंगे तो मंडे या ट्यूसडे को भी कर सकते हैं। ये उपाय इस सप्ताह में इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये सप्ताह आपको धन की दिक्कतों में डाल सकता है। धन की दिक्कतें ना आए इसलिए ये उपाय आप अवश्य करिए। और धनु यानी Sagittarius, भाई ये सप्ताह जो है ना बिना किसी आशा के भला करने का है। इस सप्ताह में आप लोगों का जितना मर्जी अच्छा करते रहिए, आपको शोभा नहीं मिलेगी, आपको उसका रिवार्ड नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी इसका रिवार्ड जो है ना आने वाले सप्ताहों में मिलेगा। इस सप्ताह में बस नेकी करते जाइए और फल की इच्छा सच में मत करिए। इस सप्ताह में गैर जरूरी आर्गुमेंट से बचिए, गुस्सा कम करिए। गुस्सा आपका एक बहुत बड़ा गहना है और इस गहने को तिजोरी में संभाल के ही रखिए, दिखाने की जरूरत नहीं है। भगवान शिव को आम के सात पत्ते अर्पण करिए, रविवार को, मंडे को या ट्यूसडे को, इनमें से किसी एक दिन भगवान शिव को यानी शिवलिंग पे आम के सात पत्ते अर्पण करके आइए। जबरदस्त उपाय है आपके लिए। ये उपाय इस सप्ताह में कुदरत की सारी ऊर्जा को आपके साथ बड़ा पॉजिटिवली जोड़ेगा। मकर यानी Capricorn, भाई इस सप्ताह में काम में भी तेजी आएगी, रुका हुआ धन भी आएगा, पैसे के मामले में बहुत ही कामयाबी मिलेगी। अगर आप नौकरी में भी है ना तो नौकरी में भी बॉसेस से संबंध बहुत अच्छे बनेंगे और ये अच्छे संबंध जो है ना आने वाले समय में आपकी बेटरमेंट का बहुत सारा रास्ता खोलेंगे। सारी चीज़ें अच्छी चलती रहें उसके लिए एक बड़ा ही सरल उपाय है, वो करिए।
सवा मीटर सफ़ेद कपड़ा लीजिए और खड़ी हल्दी यानी जिसको हल्दी की गांठें बोला जाता है, करीबन आधा किलो की क्वांटिटी में ये ले लीजिए। इन दोनों चीज़ों को संडे, मंडे या ट्यूसडे किसी एक दिन लक्ष्मी नारायण मंदिर में अर्पण करके आइए। यकीन मानिए ये आने वाले दिनों के भी बड़े बंद दरवाजे आपके लिए खोलने जा रहा है। और Aquarius यानी कुंभ, भाई गुस्सा मत करिए, आपका गुस्सा करने की आदत हर एक से आपके इस सप्ताह में बिगाड़ देगी। आपके कुलीग से आपकी बिगड़ सकती है, आपके दोस्तों से आपकी बिगड़ सकती है, आपके परिवार वालों से भी आपके संबंध खराब हो सकते हैं। आपको समझ ही नहीं आएगा इतना गुस्सा आ क्यों रहा है। दरअसल इस सप्ताह में प्लेनेटरी पोजीशंस ऐसी हैं, बिना बात के आप ट्रिगर हो जाओगे, बिना बात के आप भड़क जाओगे। और ये जो भड़कना है ना, ये ना आपकी सहायता करेगा ना किसी और की। इस सप्ताह में सातों के सातों दिन गाय को हरा चारा खिलाते रहिए, ये ना केवल आपके टेम्परामेंट पे कंट्रोल रखेगा, आपके कामों को बिगड़ने से भी रोकेगा। और मीन यानी Pisces, भाई इस सप्ताह में चंद्रमा थोड़ा सा आपको परेशान करने वाले हैं। एक तो सरकारी कामों से आपको दिक्कत हो सकती है, आपके बनते बनते काम बिगड़ सकते हैं। अगर आप किसी यात्रा पे जा रहे हैं, वो यात्रा आपको फलदायक नहीं रह सकती है। इस सप्ताह में आपको सरल से सरल उपाय दे रहा हूं, गुड़ डोनेट करना है। संडे वाले दिन, मंडे वाले दिन या ट्यूसडे वाले दिन एक किलो गुड़ लीजिए और उसको किसी भी, किसी भी मंदिर में, किसी भी भगवान के मंदिर में अर्पण करके आइए। तो दोस्तों ये था 10 अक्टूबर से लेकर 16 अक्टूबर 2022 के बीच में सभी राशियों का rashifal. मैं आशा करता हूं कि आप इस rashifal के उपाय अपना के अपने आने वाले समय को खूब संवार सकेंगे। तो चलिए जल्द मिलते हैं एक नए टॉपिक, एक नए विषय के साथ। अपना खूब ध्यान रखिएगा। नमस्कार।